अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपसे शेयर करूंगी white chicken biryani की रेसिपी, जो कि बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होती है और इसे हम बहुत ही माइल्ड मसाले के साथ बनाकर तैयार करेंगे, जिसे बच्चे बड़े सभी इंजॉय करना पसंद करेंगे। तो रेसिपी शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ साथ ऑल नोटिफिकेशंस को क्लिक करें, जिससे मेरे आने वाली रेसिपीज़ का नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिलेगा और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। तो white chicken biryani बनाने के लिए हम यहाँ पे एक वेसल ले लेंगे, उसमें हम पानी गर्म कर लेंगे और इसमें हम डालेंगे कुछ खड़े मसाले, जो कि है सात से आठ काली मिर्चें, छः से सात लौंग, दो तेज़ पत्ते, एक दालचीनी का टुकड़ा, दो बादियान फूल, तीन छोटी इलायची, दो बड़ी इलायची। इन सभी को हम पानी में डाल देंगे। साथ में हम डालेंगे नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। साथ में जाएगा कुछ पुदीने के पत्ते, पाँच से छः, और दो नींबू के स्लाइस, या फिर आप नींबू का जूस भी डाल सकते हैं। साथ में डालेंगे तीन से चार हरी मिर्चें। एक टेबल स्पून के करीब ऑयल डाल लेंगे, जिससे कि हमारे चावल सॉफ्ट बन के तैयार होंगे, और इसे मिला देंगे अच्छे से। तो देखिए पानी में उबाल आ चुका था और अब हम यहाँ पे डालेंगे तीन कप चावल, जिसे मैंने आधे घंटे के लिए भिगो के रखा था, और इसे अच्छी तरह से मिला देंगे और इसे फुल फ्लेम पर ही कुक होने देंगे। और चावलों का हमें 90% तक कुक कर लेना है। तो ये देखिए चावल कितने इजीली टूट रहे हैं, तो ये अच्छे से कुक हो चुके हैं। और अब हम इसे स्ट्रेनर में डाल के स्ट्रेन कर लेंगे और उसे एक साइड कर देंगे। और यहाँ पे हम एक पैन ले लेंगे, उसमें ले लेंगे आधा कप तेल, साथ में ले लेंगे कुछ खड़े मसाले, जो कि है एक दालचीनी का टुकड़ा, दो पीस जावित्री के ले लेंगे, दो तेज़पत्ते, दो बादियान फूल, तीन छोटी इलायची, दो बड़ी इलायची, आठ से नौ काली मिर्चें और पाँच से छः लौंग। और इसे हम ऑयल में डाल लेंगे और इसे क्रैकल होने देंगे ताकि इसका पूरा फ्लेवर ऑयल में रिलीज़ हो जाए। और यहाँ पे एक किलोग्राम चिकन अच्छे से वॉश करके ड्रेन करेंगे और इसमें डाल लेंगे। और चिकन को हमें अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है तेल में। तो फुल फ्लेम पर आप इसे चलाते रहिएगा पाँच से छः मिनट के लिए, ताकि चिकन में कोई भी कच्ची स्मेल ना रहे और इसका कलर अच्छे से चेंज हो जाए। और यहाँ पे हम डालेंगे तीन टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे भी हम अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे इसमें। तो अदरक लहसुन को हमें फुल फ्लेम पर चलाते रहना है तीन से चार मिनट के लिए, ताकि इसमें कोई स्मेल ना रहे। तो ये देखिए अदरक लहसुन अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। और यहाँ पे हम डालेंगे आधा कप फ्राई किए हुए प्याज। और अगर आपके पास फ्राइड किए हुए प्याज नहीं है तो आप दो बड़े साइज़ के प्याज ले लें और उसे अच्छे से फ्राई कर लें। आप चाहे तो क्रश करके डाल लें या फिर ऐसे ही डाल लें। अब जो कि ये कैरामलाइज्ड है तो इसे मसाले में सॉफ्ट होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। और अब हम कुछ पाउडर मसाले लेंगे, जो कि है टू टीस्पून ज़ीरा पाउडर, टू टीस्पून नमक, one teaspoon white pepper powder, one teaspoon black pepper powder. और अगर आपके पास white pepper powder नहीं है तो आप two teaspoon black pepper powder ले लेंगे, टू टीस्पून धनिया पाउडर ले लेंगे, एक टीस्पून garam masala powder और यहाँ पे थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ मैं और इसे अच्छी तरह से मिला देंगे। पानी हम इसलिए ऐड करेंगे ताकि जो मसाले हैं ये नीचे लग ना जाए। और इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के अच्छे से भूनते रहेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे आधा कप दही और इसे अच्छी तरह से मिलाते रहेंगे कंटिन्यूसली। आप चाहे तो दही को फेंट के डाल लें या फिर ऐसे ही डाल लें। मैं ऐसे ही डाल रही हूँ तो इसे मैं कंटिन्यूसली चलाते रहूँगी इसमें। तो देखिए इसमें बिल्कुल भी लम्ब्स नहीं बने हैं और ये दही भी इसमें अच्छी तरह से मिक्स हो चुके हैं। और अब हम इसमें डालेंगे आधा ग्लास दूध और मिला देंगे इसे अच्छे से। लो फ्लेम पर इसे कवर कर देंगे पंद्रह मिनट के लिए ताकि चिकन जो है वो अच्छे से कुक हो जाए। और अब हम चलते हैं biryani के सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट की तरफ, जिससे कि आप कह लें कि आपकी biryani को चार चाँद लग जाएंगे। और यहाँ पे हम लेंगे फ्रेश cream जो कि है हाफ़ कप, और इसमें डालेंगे एक टेबलस्पून almond powder यानी कि बादाम का पाउडर, और हाफ़ टी स्पून जाएगा इलायची पाउडर, हाफ़ टी स्पून जायफल और जावित्री का पाउडर। और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे इसमें। विस्कर की मदद से कर लें या फिर स्पून की मदद से कर लें, और इसे एक साइड रख देंगे। और अब हम चिकन को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए चिकन अच्छे से कुक हो चुकी है ये। इस पॉइंट पे गैस का फ्लेम फुल कर लेंगे और इसमें डालेंगे कुछ धनिया पत्ता और पुदीना। पुदीना मैं ऐसे ही डाल रही हूँ और धनिया पत्ता आप चॉप करके डाल सकते हैं। मिला देंगे इसे अच्छे से। साथ में डालेंगे हरी मिर्चें। तो ये मैंने चार हरी मिर्चें लिए हैं जिसे मैंने टू पीसेस में कट किया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी ले सकते हैं। और साथ में ले लेंगे हम cream का मिक्सचर जो हमने प्रिपेयर किया था और इसे भी अच्छी तरह से मिला देंगे इसमें। और इस पॉइंट पे आप गैस का फ्लेम मीडियम कर सकते हैं क्योंकि ये cream है तो ये इसके नीचे लगने के चांसेस होते हैं ज़्यादा। तो ये देखिए अच्छे से मिक्स हो चुके हैं और इसकी जो ग्रेवी भी है वो भी काफ़ी स्मूथ है। और अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। और अब हम लेयरिंग कर लेंगे। एक वेसल ले लेंगे, उसमें हम थोड़ा masala डाल लेंगे नीचे, फिर बॉईल किए हुए राइस डालेंगे। तो ये मैंने आधे चावल डाल दिए हैं और इसके ऊपर हम सब चिकन के पीसेस और सब मसाले रख देंगे और इसे अच्छी तरह से फैला देंगे। साथ में डालेंगे fried onions, पुदीना और हरा धनिया और फिर से इसे चावलों की लेयर से कवर कर देंगे। और बाकी जितने भी चावल बचे हैं वो सब इसके ऊपर डाल देंगे और इसे सेपरेट कर लेंगे। और इसके ऊपर हम थोड़ा सा ऑयल या फिर घी डाल देंगे ताकि चावलों में मॉइस्ट बना रहे। और इसके ऊपर थोड़ा सा फ्राइड किए हुए प्याज डाल लेंगे और चॉप किया हुआ हरा धनिया।
तो ये गार्निशिंग जो हम करते हैं चावलों पे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी से सब खुशबू आती है चावलों में। और इसे हम कवर कर देंगे एल्यूमिनियम फॉइल की मदद से या फिर आप कपड़े की मदद से भी कवर कर सकते हैं। और इसे दम देने के लिए हम हैवी बॉटम का तवा रखेंगे और उसके ऊपर हम वेसल को रख देंगे और पाँच मिनट के लिए गैस का फ्लेम फुल कर लेंगे और उसके बाद हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे दस मिनट के लिए। और उसके बाद आप गैस का फ्लेम ऑफ़ कर सकते हैं और उसके पाँच मिनट के बाद हम इसे सर्व करेंगे। और इसमें से खुशबू इतनी अच्छी आ रही है कि घर वालों की क्रेविंग का लेवल ही एक अलग है। इसे आप रायता या कचुम्बर के साथ सर्व करें और आई होप आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। और रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो ऐसे ही मज़ेदार रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल पर बने रहें। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।